Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं tata steel के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 119 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में लगभग हमें जो है इसमें साढ़े पाँच परसेंट से भी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। 52 वीक हाई की बात करेंगे तो 138.67 है और इसका 52 वीक लो 82.70 है। देखिए दोस्तों, वीडियो बहुत शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो चलिए हम चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमें आज के दिन में बहुत ही बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिला, क्योंकि स्टॉक में जो है एक सौ चौदह रुपये का बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल हुआ करता था, क्योंकि स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम जो है इसी लेवल पे आने के बाद में यहीं से हमें जो है रिजेक्शंस देखने को मिल रहे थे। तो फाइनली आज के दिन जो है कैंडल हमारी इसके ऊपर ब्रेकआउट दे चुकी है, इसके चलते फर्दर तेजी कंटिन्यू होते हुए हमें दिखाई दे सकती है। अगर से आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान बनाना चाहते हैं तो इसके नीचे का छोटा सा एसएल रख के ही आप जो है इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान बनाएं। एमएसीडी इंडिकेटर की भी बात करेंगे तो यहाँ पे हमें एक बुलिश क्रॉसओवर होता हुआ दिखाई दे रहा है। ब्लू लाइन जो है येलो लाइन को क्रॉसओवर देते हुए दिखाई दे रही है, जो कि अगेन मजबूती के सिग्नल हमें देता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी देखिए ये वाला जोन अगर से ऊपर कंटिन्यू सस्टेन कर जाता है, फर्दर तेजी हमें जो है ऊपर के लेवल ऑलमोस्ट जो है यहाँ पे 137 से लेके 137.50 के लेवल अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आने के बाद में देखिए एग्जैक्टली इसी लेवल से हमें रिजेक्शन देखने को मिला था। तो हमारा जो है इसमें फर्स्ट टारगेट ऑलमोस्ट 137 का रहेगा। ओवरऑल स्टील सेक्टर में हमें जो है आज के दिन में बहुत ही अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। कुछ न्यूज़ आई, इसके चलते हमें जो है स्टॉक्स में बहुत ही अच्छा जो है जंप देखने को मिल रहा है। इसको भी ऊपर की ओर ब्रेक कर देता है तो हमें ऑलमोस्ट वन थ-, 143 के लेवल अच्छे होंगे, फिर उसके बाद में 148 के लेवल भी अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। अभी के लिए तो हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा ऑलमोस्ट इसमें 137 तक का। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके टिकर टेप वेबसाइट पर, वहां से चेक करते हैं इसका स्कोर कार्ड, लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड क्या रहा है और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो एवरेज परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल रही है, वैल्यूएशन इसका हाई है। ग्रोथ की बात करेंगे तो एवरेज ग्रोथ देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। प्रॉफिटेबिलिटी भी बहुत ही अच्छी है। एंट्री पॉइंट की बात करेंगे तो स्टॉक जो है अंडर प्राइस्ड है और ओवरबॉट जोन में भी नहीं है, तो आप यहां से फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म हो, शॉर्ट टर्म हो या फिर स्विंग ट्रेड के लिए एंट्री का प्लान करते हैं तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको जो है उसमें एंट्री प्लान करनी है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड क्या शो कर रहा है। 2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो as compare to previous three years year के हिसाब से आप देख सकते हो 22 में हमें इसमें रेवेन्यू और प्रॉफिट में बहुत ही अच्छा जंप देखने को मिल रहा है। इसके चलते स्टॉक में भी जो है हमें अच्छा खासा ब्रेकआउट भी देखने को मिल रहा है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर भी प्रेस करिए ताकि ऐसे आने वाले वीडियोस के अपडेट जो है आप तक पहुंचते रहे। सेक्टर पी की बात करेंगे तो यहाँ पे 13.75 है और इसका स्टॉक का पी 3.43 है, मतलब कि इसका जो है अंडर वैल्यूड है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट। थर्टी एनालिस्ट हमें यहाँ पे 67% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम उसको कंसिडर कर सकते हैं। तो इसके चलते जल्दी हमें और भी अच्छे ऊपर के लेवल अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाह रहे हैं स्विंग ट्रेड के लिए तो स्टॉप लॉस याद रखिए, इसमें एंट्री का प्लान करें। अगर से इन केस इसके नीचे फिर से आ जाता है तो हमें इसमें से निकलना होगा, क्योंकि यहाँ से फर्दर हमें इसमें गिरावट कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। तो अभी के लिए तो बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट है, तो आप यहाँ से जो है इसमें एंट्री साइड प्लान कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था और ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ educational purpose के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाएं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाएं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।